दोस्तों, कुछ दिनों पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जो कि आप सामने देख रहे होंगे और वहाँ पर बताया था कि Zerodha कॉइन में आप किस तरीके से अपनी SIP का जो अमाउंट है इसको इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं कि आप यही काम ICICI Direct में या उसके मोबाइल ऐप के द्वारा कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। मैं आपको पूरा करके दिखाऊंगा कि वहाँ पर क्या आएगा अगर हम ऐसा करने की कोशिश करेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जो भी लोग चैनल पर पहली बार आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद है उसको लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और ओपन कर लेते हैं अपना ICICI Direct का ये मोबाइल ऐप। चलिए इसके ऊपर हमने क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद में ये कुछ इस तरीके से ओपन हो रहा है और ओपन होने के बाद में इसको हम कर लेते हैं सिंपली यहाँ से लॉगिन। तो यहाँ तक तो आप लोगों को पता होगा जो भी लोग इसको यूज़ करते होंगे। तो ये हमारा लॉगिन हो गया है। अब क्या करते हैं, हम यहाँ ये जो तीन लाइनें हैं बाईं ओर दिख रही हैं इसके ऊपर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद में हम जाएंगे ट्रेड एंड इन्वेस्ट में, इस ऑप्शन में यहाँ पर क्लिक करते हैं। यहाँ से क्लिक करने के बाद में अब हमें जाना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ये वाला mutual fund का, कमोडिटी के नीचे लिखा है ना ये, यहाँ पर करते हैं क्लिक। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके के ऑप्शंस मिल जाएंगे, transaction, allocate fund, transaction book and cash flow, portfolio and holding, इस तरीके के सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। अब हमें जाना है इस वाले ऑप्शन में, transaction book and cash flow. चलिए अब यहाँ पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में आपको एक ऑप्शन मिलेगा SIP बुक का। आप अब यहाँ पर क्लिक कर लीजिए। चलिए हमने यहाँ पर क्लिक कर लिया। अब आपको यहाँ पर जो भी आपकी SIP चल रही होंगी वो यहाँ पर मिल जाएंगी। तो मेरे केस में यहाँ पर देखिए SBI small cap fund regular growth active यहाँ पर दिखा रहा है। तो यहाँ पर भी हम यहाँ क्लिक करने का प्रयास करते हैं और देखते हैं क्या ऑप्शन हमें यहाँ पर मिलते हैं। तो चलिए हमने यहाँ पर क्लिक किया एक बार, दो बार, दूसरी बार हमने क्लिक किया है तो यहाँ पर हमें Modify का ऑप्शन मिल रहा है, कैंसिल का ऑप्शन मिल रहा है, पॉज का ऑप्शन मिल रहा है, सेटअप का ऑप्शन मिल रहा है, चेंज पेमेंट मोड का ऑप्शन मिल रहा है। तो हमें क्या करना था, यह जानना है कि हम अपनी SIP को Modify कर सकते हैं कि नहीं, यानी कि जो एग्जिस्टिंग SIP है, जितना हमारा अमाउंट हर मंथ जा रहा है SIP में, उस अमाउंट को घटाया बढ़ा सकते हैं ICICI Direct में कि नहीं। तो अब Modify वाला जो ऑप्शन है यहाँ पे हम करते हैं क्लिक। चलिए यहाँ पे हमने कर दिया क्लिक। क्लिक करने के बाद में कुछ इस तरीके के ऑप्शंस हमारे पास में आ गया है और इसको जब हम नीचे की ओर आएंगे तो नीचे और आते हैं तो यहाँ पर जो SIP इंस्टॉलमेंट अमाउंट का ऑप्शन है तो वहाँ पर मैंने 1000 का कर रखा था, इसको चलिए हम बढ़ा करके 2000 का करते हैं।
और इसको कर देते हैं, नीचे आते हैं और यहाँ पर सिंपली हम प्रोसीड पर क्लिक करते हैं और देखते हैं कि हो पाता है कि नहीं, या यहाँ पर ये क्या हमें मैसेज डिस्प्ले होगा। तो चलिए सिंपली हमने प्रोसीड पर कर दिया क्लिक। यहाँ पर ये कुछ मैंने छोड़ दिया था भरने के लिए, इसको पहले भर लेते हैं। तो यहाँ हम कर देते हैं नो और यहाँ कर देते हैं टिक। ठीक है, अब प्रोसीड करते हैं। प्रोसीड पे हमने बटन दबाया और इसको कर देते हैं कंफर्म। चलिए कंफर्म पे बटन दबाया तो देखिए ये कुछ आपके सामने लिख कर के आएगा, as a process S I P can not be modified within six months of step up. कहने का मतलब है यहाँ पर आप अपनी एस I P को अपने पसंद के अनुसार अपनी इच्छा से घटा या बढ़ा नहीं सकते हैं जब आप चाहें तब। तो यहाँ पर बता रहे हैं कि जो सिक्स मंथ है या जब स्टेप अप का इसका मैं आपको वीडियो बनाऊंगा दिखाऊंगा, तो वहाँ पर दो ऑप्शन मिलता है, एक सिक्स मंथ का मिलता है, एक ट्वेल्व मंथ का मिलता है कि आप उस दौरान अपनी एस I P को स्टेप अप कर सकते हैं। तो यही उन्होंने बताया है कि छः महीने के बाद ही आप इसको स्टेप अप कर पाएंगे। आप जो अभी चल रही है, जो भी आपकी एस I P का जो अमाउंट कट हो रहा है, उसमें आप किसी भी तरीके का कोई मॉडिफिकेशन नहीं कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।